तो दोस्तों आरआर और वीएस सीएसके के बीच dream11 क्या होने वाली है हम आपको बताएंगे। कौन होगा कैप्टन, कौन होगा वाइस कैप्टन, किसको लेना है विकेट कीपर, पिच कैसा बिहेव करने वाली है दोस्तों। तो आओ हम बनाते हैं सब लोग मिलकर के एक बहुत अच्छे dream11 और जीतते हैं करोड़ों का इनाम दोस्तों। तो आओ दोनों टीमों में कंपैरिजन करते हैं, कौन खिलाड़ी होगा बेस्ट, कौन मारेगा शतक और कौन करेगा फ्लॉप। तो दोस्तों आओ चलते हैं दोस्तों और दोनों टीमों से हम अपनी एक बेस्ट टीम बनाने का प्रयास कर रहे हैं दोस्तों। तो आओ चलते हैं दोस्तों, हम अपनी बेस्ट टीम एक बनाएंगे, एक जो है अपनी बेस्ट टीम बनाएंगे dream11 की एक बेस्ट टीम होगी और जिससे हम करोड़ों रुपए जीतेंगे दोस्तों। तो ये देखिएगा एक बेस्ट टीम बन बनने जा रही है दोस्तों, ये एक बेस्ट टीम होगी। देखिएगा आरआर की तरफ से आज खेल रहे हैं Y Jaiswal, J Buttler, Buttler D Padikkal, Sanju Samson जो कैप्टन और विकेट कीपर दोनों हैं, Shimron Hetmyer, D Jurel, R Ashwin, Jason Holder, Trent Boult, Sandeep Sharma और युजवेंद्र चहल। और दूसरी तरफ सीएसके की तरफ से R Gaikwad, D Conway, Ajinkya Rahane, Shivam Dube, Ravindra Jadeja, M S Dhoni, Moeen Ali, Ambati Rayudu, T Deshpande, M Theekshana, Akash Singh. तो दोस्तों इस प्रकार से ये दोनों की प्लेइंग 11 है, परंतु हमें यह ध्यान देना है दोस्तों कि आखिर यहाँ की पिच कैसी है दोस्तों। तो आज जो है सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर में ये मैच खेलना जाना है दोस्तों। तो वहाँ का अभी तक जो 48 मैच हुए हैं वहाँ पर अभी 200 के पार दोस्तों कोई टीम नहीं गई है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ का 197 है जो राजस्थान ने ही बनाया है एक विकेट के नुकसान पर। राजस्थान ने ही बनाया है, आरआर ने बनाया था वो भी 2008 में एक विकेट के नुकसान पर। जवाब में आरसीबी थी वो मात्र 134 रन पर ऑल आउट हो गई थी दोस्तों, 134 रन पर ऑल आउट हो चुकी थी। तो यहाँ का ज़्यादा रन है दोस्तों, दोनों के लिए मददगार है और बहुत अच्छी पिच है दोस्तों। बॉलिंग और बैटिंग दोनों के लिए मददगार है। अच्छा खेलोगे तो कुछ रन बन जाएंगे, ख़राब खेलोगे तो बहुत जल्दी जो है आउट भी हो जाओगे, क्योंकि यहाँ का जो है तो दोस्तों यहाँ का जो लो स्कोर भी डेक्कन चार्जर के खिलाफ है, जो मात्र हंड्रेड के नीचे दोस्तों ऑल आउट हो चुकी है दोस्तों। तो इस प्रकार से dream 11 में आप लोग किस प्रकार से बनाएंगे हम आपको देखते हैं। देखिए वाई जायसवाल हैं आरआर की तरफ से, जो बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे हैं दोस्तों। वाई जायसवाल है, बटलर है, पडिक्कल है, संजू सैमसन है, हेटमायर है, जुरेल। अब यहाँ पर आपको इन तीनों में से दोस्तों, आपको इन तीनों में से आपको मात्र दो प्लेयर को लेना है, दो प्लेयर को लेना है, एक को ड्रॉप करना है, जायसवाल, बटलर, पडिक्कल। अब यहाँ पर एक को ड्रॉप करना है, आप कौन ड्रॉप कर रहे हैं? तो हम दोस्तों आज बटलर को ड्रॉप कर रहे हैं। तो हमारी टीम बनने जा रही है जे वाई जो है जायसवाल, वाई जायसवाल। दूसरे नंबर पर हम डी पडिक्कल, डी पडिक्कल, पडिक्कल को लेंगे, डी पडिक्कल को ले लिया। अब इसके बाद हमारे तरफ बचते कौन है? Sanju Samson, Shimron Hetmyer, D Jurel. यहाँ से हम एक खिलाड़ी का चयन करते हैं, तो हम ले लेते हैं सिमरन हेटमायर को। किसको? सिमरन हेटमायर को ले लेते हैं और ले लेते हैं दोस्तों हेटमायर, और दोस्तों ले लेते हैं एस सैमसन को, क्योंकि हमें दोस्तों विकेट कीपिंग एस सैमसन से ही करानी है, ये ले लिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अब काम ख़त्म, आर गायकवाड़ डी कानवे। यहाँ पर हम आर गायकवाड़ डी कानवे में एक लेते हैं दोस्तों, तो हम यहाँ पर ले लेते हैं डी कानवे को, डी कानवे को, डी कानवे को। और यहाँ पर दोस्तों अजिंक्य रहाणे और शिवम दुबे में दोस्तों एक ले लेते हैं। अजिंक्य रहाणे और शिवम दुबे में एक ले लेते हैं, वो कौन होगा देखिएगा। अजिंक्य रहाणे शिवम दुबे में हम एक लेते हैं, देखते हैं कौन होगा वो। तो वो होगा दोस्तों देखिएगा, हम आज दोस्तों रहाणे, ए रहाणे को लेते हैं टीम में, ए रहाणे को टीम में लेते हैं और उसके बाद आप शिवम दुबे को भी ले सकते हैं। शिवम दुबे भी अच्छा खेल रहे हैं और ऑलराउंडर। और इधर से हम आर जडेजा या मोइन अली में दोस्तों ऑप्शन है आपके पास, तो हम दोस्तों आर जडेजा को ले रहे हैं ऑलराउंडर के तौर पर, ऑलराउंडर के तौर पर आर जडेजा। अब one two three four five six seven. अब आती है बॉलिंग की बात, तो बॉलिंग में हम लेते हैं आर अश्विन को, आर अश्विन को, और इधर से लेते हैं वाई चहल को, वाई चहल को, और दोस्तों इधर से लेते हैं ट्रेंट बोल्ट को, ट्रेंट बोल्ट को, और यहाँ पर हम यहाँ से लेते हैं, देखिए दोस्तों एक ले लेते हैं एम थिक्साना को, एम थिक्साना को, एम थिक्साना को। तो दोस्तों ये देखिएगा हमारी प्लेइंग 11 बनकर dream11 तैयार हो गई, जिसमें मुख्य खिलाड़ी हैं Y Jaiswal, D Padikkal, Shimron Hetmyer, Sanju Samson, D Conway, Ajinkya Rahane, Ravindra Jadeja, R Ashwin, Yuzvendra Chahal, T Boult, M Theekshana. अब दोस्तों आती है कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने की, तो इन्हें बनाते हैं दोस्तों। तो हम लोग कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते हैं, तो किसको बनाओगे? तो हम बनाते हैं दोस्तों कैप्टन बनाते हैं वाई जायसवाल को और वाइस कैप्टन बनाते हैं दोस्तों वीसी बनाते हैं दोस्तों, वीसी बनाते हैं सैमसन, संजू सैमसन को। तो दोस्तों इस तरह से ये dream11 हमारी बन करके तैयार हो गई।